नमस्कार, मेरा नाम है माधव और आप देख रहे हैं kisan tak. मैं इस समय हूँ भीलवाड़ा का agriculture कॉलेज और मेरे साथ यहाँ के डीन एल एल पंवार जी हैं। इस कॉलेज के बारे में समझेंगे। ग्रेजुएशन यूजी कॉलेज है दरअसल, तो यहाँ क्या कुछ काम हो रहा है, क्या रिसर्च वर्क तो चूँकि नहीं है क्योंकि यूजी कॉलेज है, लेकिन agriculture से रिलेटेड क्या कुछ नए इनोवेशंस इस कॉलेज की तरफ से हुए हैं और क्या कुछ आ, अगले सालों के कुछ जो फसल में चेंज हो रहा है, फसलों में जिस तरह से बदलाव हो रहे हैं, उसको लेकर के क्या तैयारी है। हमारे साथ डीन हैं एल एल पंवार जी, इनसे बात करेंगे और विस्तार से समझेंगे कि इस कॉलेज की तरफ से agriculture के क्षेत्र में क्या क्या कंट्रीब्यूशन दिए जा रहे हैं। सर, कुछ प्रताप बीज करके एक बीज डेवलप किया है, उसको कई क्रॉप्स के बीज हैं उसमें, तो उसके बारे में थोड़ा बताइए। और हम पीछे जो हमारे ये दो देख रहे हैं, ये दरअसल बीज की पैकिंग और उसके सारे काम यहाँ होते हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
हाँ, चूँकि ये कृषि महाविद्यालय है तो हम कृषि जहाँ वर्ड आ रहा है तो हम टीचिंग के साथ साथ दूसरी एक्टिविटी जो फार्मर से जुड़ी है आ, उसको भी हम देख रहे हैं।
हम्म, हम्म।
और हमारे माननीय कुलपति महोदय हैं अभी प्रोफेसर अजीत कुमार जी कर्नाटक साहब है, बहुत ही डायनेमिक लीडर है और उन्हीं के मार्गदर्शन में हम कार्य कर रहे हैं।
जी जी जी।
तो जैसा कि यूनिवर्सिटी ने हमको एक टारगेट दिया है, एक ऑब्जेक्टिव दिया है कि आप लोग जो है टीचिंग के साथ अदर एक्टिविटीज़ में भी अपना फोकस करें। तो चूँकि कृषि महाविद्यालय है तो कृषि से जुड़ी दूसरी एक्टिविटीज़ है, जैसे हमारा पोल्ट्री पे भी हमारा एक प्रोजेक्ट है, उसमें हम पोल्ट्री प्रोडक्शन भी कर रहे हैं और हमने तीन ब्रीड जो है यहाँ मेंटेन कर रखी है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
उसके चिक्स को हम जो है रूरल एरिया में जो फार्मर्स हैं बैकयार्ड पोल्ट्री में जो ले जाना चाहिए उसको भी हम जो है यहाँ देते हैं और वो अपना वहाँ उसको रियर करके अपनी आमदनी में बढ़ोतरी कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
इसी के साथ साथ जो है हम जो है फलदार पौधों के कुछ हमने मातृ बगीचे भी यहाँ डेवलप किए हैं, उसमें अनार के हैं और इसके गुआवा के हैं, बेर के हैं और कस्टर्ड एप्पल के हमने मातृ बगीचे तैयार किए।
हाँ हाँ।
तो उसमें हम अच्छी अच्छी इसमें एरिया जो है ये जो सारे बगीचे हमारे जो है तीन से चार हेक्टेयर में हमने लगा रखे।
हम्म। कितने एरिया में है सर ये बगीचे? ओके।
तो इनसे हम इन मातृ बगीचे से अच्छा गुणवत्ता वाले जो पौधे तैयार करके हम फार्मर्स को जो है वो वितरित करते हैं, जिससे कि वो अपना खुद का बगीचा तैयार कर सकें।
हम्म, तो कितने किसान अभी आपके कॉलेज से जुड़े हुए हैं जिनको आपने इस तरह की चीज़ें दी?
इस जब जहाँ तक अपन नंबर ऑफ फार्मर्स की बात करें तो बहुत सारे किसान जो भी सुनते हैं तो वो कृषि महाविद्यालय में आके नई टेक्नोलॉजी है उससे वो लाभ ले रहे हैं, चाहे वो पोल्ट्री से बात करें, चाहे वो अपन अच्छी क्वालिटी की गुणवत्ता उस प्लांट्स की बात करें।
हम्म।
और इसी के साथ साथ हमारा एक जो है, चूँकि हमारे फार्मर ज़्यादा जो है खेती करते हैं, तो किसानों को गुणवत्ता वाला बीज कैसे मुहैया कराया जा सके, क्योंकि ये पहले जो राजस्थान स्टेट सीड कॉरपोरेशन और एनएससी ये जो है बीज बनाते हैं और फार्मर्स को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, लेकिन उसकी गुणवत्ता इतनी अच्छी नहीं।
अच्छा।
तो हमारे विश्वविद्यालय ने तय किया कि क्यों ना कृषि विश्वविद्यालय लेवल पे जो है अलग अलग यूनिट्स बना के और अच्छी गुणवत्ता वाला बीज तैयार करके अपन किसानों को वितरित करें।
हम्म।
तो इसी उद्देश्य के लिए हमारे पूरे विश्वविद्यालय में तीन बीज इकाइयों जो है स्थापित की गई। उसमें कृषि जो college of agriculture seed unit एक है और उदयपुर में एक सीड इकाई है और ऐसे ही जो हमारा ए आर एस बांसवाड़ा है वो एक सीड इकाई है।
हम्म बांसवाड़ा, ठीक है।
तो ये तीनों ही सीड इकाइयाँ गुणवत्ता युक्त बीज का प्रोडक्शन करके और प्रोसेसिंग करके, पैकिंग करके और प्रताप बीज के नाम से हम जो है किसानों को वितरित।
किस किस क्रॉप के बीज हैं सर?
तो हम खरीफ में जैसे हम बात करते हैं तो जो भी इस एरिए की जो मेजर क्रॉप्स है, जैसे दलहनी क्रॉप्स है, उड़द है, मूंग है, आपका सोयाबीन है, ग्राउंडनट है, इनका हम बीज उत्पादन कार्यक्रम लेके और उसका ग्रेडिंग करके, पैकिंग करके हम किसानों को वितरित करते हैं।
हम्म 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 जी।
ऐसे ही हम रबी सीज़न की बात करते हैं, विंटर सीज़न में, तो इसमें जो मेन क्रॉप्स है, वीट है, बारले है, ग्राम है, आ, मेथी है, इनका हम बीज उत्पादन कार्यक्रम करके और ग्रेडिंग करके, पैकिंग करके किसानों को हम वितरित करते हैं।
हम्म ठीक है।
आ, जो हम जहाँ तक हम बीज की बात करते हैं तो बीज की चार अलग अलग जो है क्लासेज होती है और आ, <coughs> तो चार अलग अलग क्लासेज होती है।
हम्म हम अंदर चल के भी बात कर सकते हम्म
तो उसमें आ, जो है न्यूक्लियस बीज, जिसको कि अपन नाभिक बीज बोलते हैं, आ, दूसरा है प्रजनक बीज और आधार बीज और प्रमाणित बीज।
हम्म हम्म
ये चार अलग अलग क्लासेस का जो बीज होता है उसमें बेसिकली जो है नाभिक बीज है वो तो बहुत कम क्वांटिटी में पैदा होता है। जो ब्रीडर जिस वैरायटी को डेवलप करता है वो ही उसका उत्पादन करता है।
हम्म ये थोड़ी देर के लिए रोक देंगे प्लीज़।
आ, हमारा विश्वविद्यालय का जो हमको ऑब्जेक्टिव दिया गया है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा या तो ब्रीडर सीड का उत्पादन करें या फिर प्रमाणित बीज का उत्पादन है, क्योंकि प्रमाणित बीज वो क्लास ऑफ सीड है जो कि पैकिंग करके डायरेक्ट किसानों के यहाँ जाती है।
हम्म हम्म हम्म
तो हमारा यूनिवर्सिटी लेवल पे हम जो है एक तो प्रजनक बीज और दूसरा प्रमाणित बीज का ज़्यादा से ज़्यादा अपन उत्पादन करके पैकिंग करके फार्मर्स को
तो ये हम जहाँ खड़े हैं अभी, ये आपका बीज यूनिट है ये।
ये हमारा जो है सीड प्रोसेसिंग प्लांट जो है हम खड़े हैं।
थोड़ा बताएं सर यहाँ क्या कुछ।
और यहाँ अभी हमने जो है अभी लास्ट ईयर जो है खरीफ की अभी जो मौसम आने वाला जो यहाँ खरीफ का बीज जाएगा उसमें हमने जो है उड़द, उड़द में जो अच्छी गुणवत्ता वाली जो किस्म है एम यू टू, तो उसका हमने बीज उत्पादन कार्यक्रम लिया था।
जी। अच्छा, तो ये बीज यहीं डेवलप किया गया या?
ये हमने यहीं किया है।
अच्छा, अपने कैंपस में ही हुआ है।
हम आ, इसमें जो है सीड यूनिट भीलवाड़ा है, उसके बाद तीन हमारे पास आ, सेंटर हैं, कृषि विज्ञान केंद्र Bhilwara, dryland farming research station RGA Bhilwara और ये इस कॉलेज का जो फार्म है उसमें हम इस बीज को जो है उगाते हैं, प्रोडक्शन लेते हैं और फाइनली यहाँ हम इसको रॉ सीड को इंटेक करते हैं।
अच्छा। हम्म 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 हम्म
और इंटेक करने के बाद फिर हमारे यहाँ जो ग्रेडिंग प्लांट है, मैं अभी आपको दिखाऊंगा, तो उसमें इस रो सीड को हम ग्रेडिंग करते हैं और उस प्रोसेसिंग दे करने के बाद में फिर फाइनली जो इसकी रिपोर्ट जो है, चूँकि ये गुणवत्ता वाला बीज है, क्वालिटी सीड है, तो इसका भी टेस्टिंग होता है।
जी जी।
तो टेस्टिंग इसका पूरा सीड हम सैंपल भेजते हैं, एस सी एल चित्तौड़ में भेजते हैं और जयपुर भी लैब है, वहाँ भी जाता है।
अच्छा।
तो वहाँ से टेस्ट होके इसके सारे ही पैरामीटर्स हैं, इसमें आपका प्योर सीड कितना है, इनर्ट मैटर कितना है, इसका जर्मिनेशन परसेंटेज कितना है, ये सारा टेस्ट होता है। और वो जो रिपोर्ट ओके होने के बाद इसका हम पैकिंग करके, लेबलिंग करके देन फाइनली इसको हम किसानों को सेल करते हैं। तो ये हमारा कोई भी रॉ सीड आता है, चाहे मैं गेहूं की बात करूं, जौ की बात करूं, चने की बात करूं, तो ये रॉ सीड का हम इसका सीड ग्रेडिंग करते हैं। ग्रेडिंग में जैसा आप देख रहे हैं, ये सबसे पहले हॉपर है, इसमें हम रॉ सीड को डालते हैं और यहाँ से एलिवेटर से ऊपर जाएगा और इसमें प्री क्लीनर जो पहला जो इसका ग्रेडिंग का यूनिट है, इस प्री क्लीनर में जो बड़े बड़े स्टबल्स हैं, डंठल है, कोई पत्थर है, डंठल है, वो सारे इसमें सेपरेट हो जाएंगे। उसके बाद आ, आगे जो सीड जाएगा और इस हॉपर में आ जाएगा और यहाँ से फिर एलिवेटर में जाके वो ग्रेडर में जाएगा, सीड ग्रेडर। तो वहाँ सीड ग्रेडर में इसका फिर से जो है ग्रेडिंग होगा और इस ग्रेडर में चूँकि वहाँ बड़े बड़े तो मटेरियल तो वहीं रह गया और आगे जो प्योर सीड है वो आगे बढ़ा। इसमें दाल है या मिट्टी है, उससे छोटा जो भी इसमें इम्प्योरिटी है वहाँ इसमें सेपरेट होगी आ, ये जो है, और आगे जो है प्योर सीड होके और साफ बीज जो वो आगे बढ़ेगा और फिर जो है ये इंडेंट सिलेंडर जो लग रहा है इसमें बढ़ेगा। ये इंडेंट सिलेंडर जो है हम पर्टिकुलर गेहूं की फसल में यूज़ करते हैं। इसमें आप देख रहे हैं ये ग्रूव बना है, अंदर की तरफ भी ऐसी ग्रूव है जिसमें कि कट ग्रेन्स है, कटे हुए दाने वगैरह हैं, आधा दाना है, तो वो कट ग्रेन्स जो है इन ग्रूव में रह जाता है और बाकी जो प्योर सीड है, सॉल सीड है, साबुत बीज है, वो आगे चला जाएगा और इस हॉपर में आएगा। और इसके बाद में फिर से एलिवेटर से सीड ऊपर जाएगा और वो फाइनली जो है ग्रेविटी सेपरेटर इस ग्रेविटी में जाएगा। और ग्रेविटी में जैसे आप देख रहे हैं ग्रेविटी के बेसिस पे आपका जो है बीज पूरा सेपरेट होगा और साइज़ के हिसाब से, सीड ग्रेविटी के ग्रेविटी के हिसाब से, और जो हमारा प्योर बीज है वो उस ग्रेविटी सेपरेटर से अलग होके और फिर से वो एलिवेटर के थ्रू ऊपर जाएगा और फाइनली जो है इस जो है जो है ये जो हॉपर बना है इसमें वो कलेक्ट हो जाएगा। और फिर इस हॉपर से हम जो है अलग अलग साइज़ के हिसाब से, चाहे वो फोर्टी के जी बैग में करना है, चाहे फिफ्टी के जी बैग में करना है, तो उसको हम फाइनली वेट करते जाएंगे और उसको जो है किसी भी स्पेसिफाइड वेट के बैग में हम इसको जो है कलेक्ट कर लेंगे, वेइंग कर लेंगे और फाइनली जो है हम इस स्टैक पर। अब मैं आपको जो यहाँ का जो ग्रेडिंग प्लांट है मैं उस पर आपको ले जाता हूँ ताकि आप इसको भी।
ये
इसी तरह जो उड़द की मैंने बात करी, ये दूसरी क्रॉप जो है ये ग्राउंडनट मूंगफली, इसका भी हमने बीज उत्पादन कार्यक्रम किया।
हाँ हाँ। मूंगफली है।
वो हमारा जो बीज मैंने अभी आपको दिखाया था वो आधार बीज था, आधार बीज।
हम्म।
और ये जो बीज आप देख रहे हैं ये है ब्रीडर सीड।
हम्म हम्म। अच्छा।
ये जो है आ, क्योंकि जो सीड स्टैंडर्ड्स के हिसाब से उसकी क्वालिटी और उसमें इसमें ब्रीडर सीड और आधार बीज का जैसे मैं बताऊं जो ले लेबल लगा रहता है इसमें, तो लेबल का कलर जो ब्रीडर सीड होता है उस पर लेबल का कलर जो है सुनहरा पीला रहता है, गोल्डन येलो, गोल्डन येलो कलर का जो है इसमें लेबल लगा रहता है, है ना, ये लेबल।
हम्म। हाँ ये जो है। हम्म। मैं भैया से कहूँगा एक बार इसको दिखाएं। ये लेवल है इसका। हाँ हाँ।
इसी से किसी भी किस्म के बीज की पहचान होती है कि ये आपका ब्रीडर सीड है, मीन्स प्रजनक बीज है या आधार बीज है या प्रमाणित बीज।
पहचान हो गया। हाँ। ऐसे में सर मैं एक सवाल मुझे आया कि किसानों की समझ जो है, हम जब फील्ड पे जाते हैं किसानों से बात करते हैं, उनकी समझ बीजों को लेकर के आज भी वही पारंपरिक तरीके से, ट्रेडिशनल तरीके से, तो वहाँ तक ये अवेयरनेस कैसे हो रही है?
और शर्मा जी ऐसा है, चूँकि अपन पारंपरिक खेती में जाएंगे तो चूँकि आज के प्रेजेंट एरा में जो फार्मर्स का जो एकरेज है, एरिया है जिसमें वो खेती करता आया, उसका एकरेज घटता आया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके कई सारे कारण हैं, चाहे वो फैमिली बाइफर्केशन हो, चाहे अर्बनाइजेशन हो, चाहे रोड्स हो, मतलब किसी भी वे से उसका जो जोत है, एकरेज है, लैंड होल्डिंग है, वो कम होती जा रही है।
घट रहा है। हम्म। हम्म। कम हो रहा है। हम्म।
और दूसरी तरफ अपन देखें तो उसके खर्चे जो हैं, चूँकि महंगाई है इसलिए बढ़ते जा रहे हैं।
बढ़ रहे हैं।
तो कृषि वैज्ञानिकों का ये दायित्व है, कृषि साइंटिस्ट का ये जिम्मेदारी है कि किस तरह फार्मर, क्योंकि कोई भी साइंटिस्ट है फार्मर्स की ज़मीन का एकरेज तो नहीं बढ़ा सकता है, लेकिन उसके बाद जो भी अवेलेबल है तो उसमें किस तरह उनको गाइड करके नई नई तकनीकी को साइंटिस्ट समझा के उस फार्मर्स की आमदनी में कैसे बढ़ोतरी कर सके, तो वही हमारे वैज्ञानिक लोग कर रहे हैं।
बिल्कुल।
जो भी उसके बाद लैंड अवेलेबल है उसमें चाहे उन्नत किस्म की बात करें, चाहे अदर जो है कंपोनेंट की अपन बात कर सकते हैं, चाहे वो पोल्ट्री प्रोडक्शन करे, चाहे वो डेयरी करे, चाहे वो वर्मी कंपोस्ट का यूनिट खोल कर उसमें वो डाल के अपनी आमदनी, तो किस किस मतलब अलग अलग मॉड्यूल्स में वो जाके और अपनी आमदनी में कैसे इजाफा कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
और यही हमारे साइंटिस्ट का ध्येय है। और उसमें हमारे वैज्ञानिकों ने काफ़ी सफलता भी पाई और किसान भाई भी बहुत बहुत सारे किसान भाई जागरूक भी हैं और वो जो हमारे साइंटिस्ट से इंटरेक्शन करके अपनी खेती में जो आमदनी है उसका बढ़ावा भी करे, नई नई जो है वो खेती में जो इन्वेंशन हो रहे हैं उसको वो अपना रहा है।
टेक्नोलॉजी है। थैंक यू सर, हमसे विस्तार से बीजों की पूरी प्रक्रिया समझाने के लिए कि कहाँ से बीज पैदा होता है, उसको किस तरह से ब्रीडिंग उसमें कन्वर्ट करता है, फिर खेत तक कैसे पहुँचता है, ताकि कम से कम बीज ज़्यादा से ज़्यादा किसानों तक, ज़्यादा उत्पादन वाले बीज किसानों तक पहुँच पाएँ। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा। आप किसान तक को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।
धन्यवाद धन्यवाद Sharma ji, thank you thank you very much.
Thank you sir, thank you sir हमसे बात करने।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।